एक ऐसा प्लानेट जहां तक हमारे सूरच की रोष्णी बहुत ही मुश्कल से पहुँचती है एक ऐसा प्लानेट जहां से हमारा सूरच अस चुट यसे टिम्टी माता हुआ तार हाता है और इसलिए इस प्लैनेट की इनी करेक्टिस्टिक्स को देखते हुए इसे प्लूटो का नाम दिया गया साइज में हमारे चान से भी छोटे प्लूटो को सोलर सिस्टम की एच का इनसे इनिफिंट प्लैनेट माना जाता था लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि यह सब कुछ बदल गया जुलाई 2015 माई में जब साइंटिस्ट ने न्यू होरीजन से मिलने प्लूटो के इमेटिस को पहरी बार देखा तो डंग रह गए कि कैसे सूर्च से इतना दूर अंधेरे में छुपा एक ठंडा सा डॉर्फ प्लैने का सर्फिस इतना हमारे अर्थ से मिलता जुलता है और उस पर हमारी अर्थ जैसे पहार और समंदर भी हैं लेकिन जब साइंटिस ने इस बारे में और भी जादा रिसर्च इस तेज कर दी तब उनको यह समझ में आया कि ऐसा तो होना ही था लेकिन कैसे जब हम प्लूटो के पहारों के images को देखते हैं तो हमें यह लगता है कि यह बरफ पानी की बनी लेकिन ऐसा नहीं है जिस तरह आर्थ के पहारों पर बरफ पानी से बनी होती है वहीं क्लूटो पर यह सब कुछ नीथेन से बना हुआ है जो के एक organic compound है Pluto के atmosphere पे methane, nitrogen, oxygen, carbon monoxide जो के Pluto के atmosphere को Earth के atmosphere से बिल्कुल मिलता जुलता blue color दे देता है लेकिन फिर भी इतना कुछ जानने के बाद भी ये discovery अभी काफी नहीं है क्योंकि अगर Pluto के surface images को और भी जादा गहराई से देखें तो scientist को इस बात का भी proof मिला है कि शायद के भी Pluto के surface पे कोई liquid water ocean exist करता था लेकिन वेट, एक ऐसा planet जहां हमेशा अंदेरा रहता है sunlight भी नहीं आती और उसकी वज़ा से वहाँ का temperature minus 200 degree Celsius से भी नीचे है वहाँ पर हमें एक liquid ocean आखर कैसे मिल सकता है और उसका जवाब है उसके surface पे ये red color का region अब Pluto के first images release होने के बाद उसके उपर ये heart shape Pluto का famous और defining feature बन गया लेकिन ये frozen nitrogen से भरा हुआ ये heart image के just side पर हम देखें तो एक उससे भी ज़्यादा interesting और mysterious region मिलेगा जोके Pluto के orbit से new whale की तरह दिखाई देता है इसलिए scientist में इसका नाम red whale रखा अब अगर हम इस mysterious region की तरफ देखें तो काफी सारी theories हैं इसमें से एक theory के हिसाब से solar system के formation के वक्त ये region शाहिए क्लूचो के किसी massive object के impact की वज़ह से form हुआ होगा और उनके हिसाब से impact की force से इतना thermal energy release हुआ होगा कि उसने वहां पर मौझूद बरफ को इप इगला कर एक liquid water ocean को पॉम कर दिया होगा इसका मतलब ये है कि जब सारे planets form हो रहे थे उस वक्त अपनी earth पर गरब active volcanoes पूरी surface पे लावा की बारिश कर रहते हैं महीं पर ही दूसरी तरफ Pluto पर उसी टाइम पर liquid पानी मौझूद था लेकिन अब सवाल यह आता है कि आज की तारीख में earth के oceans लाल नहीं तो फिर Pluto के पानी में ऐसा क्या था जो प्लूचो के surface को यह लाल रंग दे दिया है अब scientist community में यह काफी जादा debate तो हो रही है अगर हम बाकरी में यह चाहते हैं कि debate एक speed पकड़ ले तो इसके लिए हमें चाहिए होंगी काफी सारी pictures काफी सारी images लेकिन दूशी तरफ अब इन सब चीजों का scientist को काफी हद तक जवाब मिल चुका है जब उन्होंने organic molecules पर कही महीनों तक heating experiments किये और देखा जाये तो उसके पीछे का reason यही था कि Pluto के ocean जब form होई होंगे तब भी वहां के surface के impact की वज़ा से काफी गरम रहा होगा तो उनके experiments पर कुछ ऐसे molecules को select किया गया जो के Pluto को ocean पर उसी वक मौझूद होंगे और देखा कि organic molecules को कई महीनों तक 50 डिगरी तक लगातार गरम करने के बाद उसका color भी Pluto के surface के color जैसा red हो गया अब ये experiment वाकई में successful रहा color वाकई में red हो गया तो इसका मतलब तो बिल्कुल साफ था कि Pluto के surface पर organic molecules present हो सकते हैं और जिसे के हम सब जानते हैं कि organic molecules का मतलब है जमीन जैसी life तो क्या इसा हो सकता है कि solar system के starting days में Pluto के oceans पर living organisms हो यहां पर life के material हुआ करते थे अब यहां पर देखा जाए तो organic material भी available है पानी भी available है प्लूटो पर live होने के chances पर science community already बहुत जादा debate researches कर रही है कि आप लोग यह जानते हैं कि जिस impact पर प्लूटो को ओशन को फॉर्म किया उसी impact ने प्लूटो को मून भी फॉर्म करके दिया और सबसे इंट्रस्टिंग बात एक मून नहीं दो मून नहीं पांच-पांच मून मून नहीं होते हैं तो उन सब मून में सबसे बड़ा मून है यानि के शेरन इतना बड़ा है कि जहां एक तरफ हमारा मून हमारी अर्थ का सिर्फ 20 परसंट जितना है वहीं शेरन प्लूटो का 50 परसंट जितना है अब इतने बड़े comparative size की वजह से प्लूटो और शेरन एक द सब्सक्राइब करे कंसीडर किया जाता है लेकिन क्या हो अगर अब हमें यह पता चले कि पिलूटो की शुरूवात एक प्लैनेट की तरह हुई ही नहीं दरसल साइंटिस्ट यह मानते हैं कि सोलर सिस्टम के प्लानेट जब फॉर्म हो रहे थे तब यह प्लूचो तो नेप्चुन का एक सेटलाइट यानि के मून हुआ करता था और नेप्चुन के अराउंट रिवॉल्फ किया करता था तो फिर ऐसा क्या हुआ कि प राउंच अपने अलगी और्पिट में भेज दिया अभी थेयोरी कितनी सही है और कितनी हलत इस पे प्रूफ अभी तल जमा किये ही जा रहे हैं लेकिन सोचने वाली बात यह है कि क्या अब हम मार्स और यूरिपा के साथ साथ क्लूट उपर भी अपनी लाइफ बना सकते हैं उससे पहले हमें कुछ प्रॉब्लम को सॉल्ट करना पड़ेगा जिसमें से सबसे बड़ी प्रॉब्लम है संसे इतना दूर होने की वज़ा से आखिर हम पावर किस तरह जेनरेट करेंगे और दूसरी प्रॉब्लम है वहां का टेंपरेचर लेकिन आपने यह तो सुनाई नीचा होता है तो अगर हम थोड़ा सा दमाह लगाएं थोड़ा सा पेशिंस रखें तो शायद हमें टेंपरेचर की जादा फिकर करने की जरूरत नहीं है क्योंकि कुछ पांच बिलियन साल के बाद हमारा सन आहिस्ता आहिस्ता एक्सपेंड होने लगेगा और अर्थ और मा करने के लिए तो परफेक्ट है ना और सूरज को देखा जाए तो वह से स्टेज में एक लिस्ट वन मीलियन साल तक रहेगा मतलब इतना टाइम तक तो हम प्लूचो पर आराम से रह सकते हैं यानि कि मार्स और योर्पा के बाद प्लूचो ही हम हुमन सिविलाजेशन का निय चिकाना बनेगा